हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन आप cardigan पर, sweater पर, किसी पर भी बना सकते हैं और ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है और ये बनकर बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस डिज़ाइन के लिए हमने सात के मल्टीपल से फंदे लेने हैं और उसमें हमने दो एक्स्ट्रा फंदे ऐड ऑन करने हैं। इस डिज़ाइन के लिए हमने तेईस फंदे लिए हैं। फंदे डालकर अब हमारी ये पहली सिलाई हम उल्टी साइड से बनाएंगे, रॉन्ग साइड से। तो हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी साइड से सीधी बुनाई करेंगे, रॉन्ग साइड से। ये हमने सारी सिलाई सीधी बुनाई करनी है। आखिर का फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए, राइट साइड। ये हमारी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई है सीधी साइड से। तो हमने पहला फंदा उतार लेना है, धागा आगे की तरफ करके दो फंदे हमने ये उल्टे बुनाई करने हैं। धागा पीछे करके तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब ये देखिए, ये एज स्टिच को छोड़ के हमने ये सात फंदे, इन्हीं को हमने रिपीट करना है बार बार। तो हमने अब फिर से देखिए, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। ये हमारे यहाँ पर अब दो डिज़ाइन कंप्लीट हो गए। फिर से हमने दो फंदे उल्टे, बीच में हमारे देखिए टोटल वैसे चार फंदे उल्टे होंगे, यहाँ पर भी चार फंदे उल्टे होंगे। फिर तीन फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, एंड में दो फंदे उल्टे, आखिर का एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। ये हमारी दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गई। अब हम उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। जैसे हमने डिज़ाइन की पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है उल्टी साइड से। पहला फंदा उतार लेंगे और ये हम सारे फंदे सीधे बुनाई करेंगे।
आखिर का एज स्टिच हम उल्टा बुनाई करेंगे। ये देखिए, ये हमारी तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई। अब ये हमारी चौथी सिलाई है सीधी साइड से। जैसे हमने दूसरी सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, फिर बीच में हमारी ये चार फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, आखिर में दो फंदे उल्टे और एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। जैसे हमने डिज़ाइन की पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। पहला फंदा उतार लेंगे। ये सारी सिलाई हम सीधी बुनाई करेंगे। ये हमारी डिज़ाइन की पांचवी सिलाई है। अब हम फिर सीधी साइड आ गए। अब हमारी ये सिक्स्थ रो है, छेवीं सिलाई है सीधी साइड से। जैसे हमने दूसरी सिलाई बनाई थी वैसे बनानी है। दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, अब दो फंदे उल्टे। आखिर का एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। ये हमारे डिज़ाइन की सातवीं सिलाई है, सेवेंथ रो है उल्टी साइड से। तो हमने पहला फंदा उतार लेना है, धागा पीछे करेंगे। अब दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, फिर चार फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे एंड में, और आखिर का एज स्टिच हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी आठवीं सिलाई है सीधी साइड से, तो आप ध्यान से देखिए। हमने पहला फंदा बिना बुने उतार लेना है। अब हम एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये दो फंदों का हमने ये एक उल्टा फंदा लिया, एक सीधा फंदा लिया। अब इन दो फंदों का हमने एक फंदा ऐसे बनाना है। धागे को आगे की तरफ करेंगे। अब एक जाली बनाएंगे। यहाँ पर हमारा एक फंदा बढ़ गया, यहाँ पर जाली बन गई। फिर धागा आगे करेंगे, ये एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, इन दोनों फंदों को हमने पीछे से देखिए ऐसे एक बना देना और यहाँ पर हमारी जाली बन गई। यहाँ पर देखिए दो जालियां बन गई। फिर हम दो फंदे उल्टे, फिर से हमने धागा पीछे करेंगे, दो फंदों का एक फंदा आगे से बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, एक जाली बनाएंगे, फिर से धागा आगे करेंगे, ये दो फंदों को हमने पीछे से एक बना देना है। फिर दो फंदे उल्टे, फिर से इसी को रिपीट करेंगे। दो फंदों को हमने आगे से एक बनाया, धागा आगे करेंगे, एक जाली बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदों को हम पीछे से एक बनाएंगे। आखिर में हमने एक फंदा उल्टा और स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी नौवीं सिलाई है उल्टी साइड से, तो हमने पहला फंदा उतार लेना है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, पांच फंदे उल्टे, अब दो फंदे सीधे, फिर पांच फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, पाँच फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। आखिर का एच स्टिच हम उल्टा बुनाई करेंगे। अब ये हमारी दसवीं सिलाई है सीधी साइड से। पहला फंदा हम उतार लेंगे। अब हम देखिए, ये एक उल्टा फंदा, एक सीधा फंदा, इन दोनों फंदों को हमने आगे से एक बना देना है। धागा आगे करेंगे, एक जाली बनाएंगे, फिर हम दो फंदे सीधे, फिर से धागा आगे की तरफ करके इन दो फंदों को एक सीधा फंदा, एक उल्टा फंदा पीछे से हम एक बना देंगे और यहाँ पर हमारी जाली बन जाएगी। फिर हमने देखिए नेक्स्ट फिर से एक उल्टा फंदा, एक सीधा फंदा, इनको आगे से एक बनाना है। फिर धागा आगे करेंगे, एक जाली बना देंगे और ये सीधा बुनाई कर दिया। फिर दो फंदे सीधे, फिर से धागा आगे करेंगे, ये देखिए इन दो फंदों को हमने पीछे से एक बना देना है। ऐसे यहाँ पर देखिए एक जाली यहाँ बनी, एक जाली यहाँ बनी। इसे हमने इसी को रिपीट करना है। दो फंदे हमने ऐसे एक बनाए, धागा आगे करेंगे, अब हम जाली बनाएंगे तो देखिए एक जाली बन गई। फिर दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, इन दो फंदों को हमने पीछे से एक बना देना है और यहाँ पर देखिए हमारी जाली बन गई। आखिर का एच स्टिच हम सीधा बुनाई कर देंगे। ये देखिए ये हमारी दसवीं सिलाई कंप्लीट हो गई सीधी साइड से। अब हमने फिर से जैसे हमने पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। ये हमारा दस सिलाइयों का पैटर्न है। इन्हीं दस सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करना है। अब फिर से जैसे हमने पहली सिलाई उल्टी साइड से बनाई थी सेम वैसे बनानी है। मैं आपको थोड़ा बना के दिखा देती हूँ। और फिर से हमने पहला फंदा उतार लिया। पहली सिलाई जैसे हमने सारी सीधी बुनाई की थी, अब हमने ये सारे फंदों को सीधा बुनाई करना है। ऐसे ये खूबसूरत सा डिज़ाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट पर बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।